नमो धन्वंतरी दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Ayurveda hacker. आज मैं क्वेश्चन पेपर एनालाइज कर रही थी, तो अभी मैंने Charak का पेपर देखा, तो उसमें एक क्वेश्चन मिला मुझे 2019 के क्वेश्चन पेपर में, मद का अवस्था अनुसार वर्णन करें। तो अगर अभी तक आपने Charak पढ़ लिया है, Charak चिकित्सा स्थान, तो आपको पता होगा कि इसका जो आंसर है हमको मिलेगा मदात्य चिकित्सितम में। तो मैं अभी पढ़ रही थी और इसके नोट्स बना रही थी, तो मुझे लगा कि मैं आप लोगों को भी समझा देती हूँ साथ साथ में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। होपफुली मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँगी, इसलिए पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा। अभी ये मुझे इतने अच्छे से याद नहीं है, इसलिए मैं खुद आपको इसे देख देख कर समझाऊंगी, पर मैं आपको अच्छे से समझा दूंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसकी जो अवस्थाएं हैं वो तीन अवस्थाएं हैं, प्रथम, मध्यम और उत्तम अवस्था। सबसे पहले प्रथम अवस्था में आपको क्या लिखना है कि इसमें क्या होता है कि ये जो इसमें जो अपन ने थोड़ा थोड़ा सा मद्य पिया है अभी, तो क्या होगा कि इसमें जो मद्य है वो ओज का विघात अभी नहीं करता है, और जो हमारी इंद्रियां हैं, जो हमारी हृदय आश्रित बुद्धि है, वो अपना काम अच्छे से कर रही है, ठीक है। फिर दूसरी अवस्था है मध्यम अवस्था। इसमें क्या होता है कि हमारे ओज में थोड़ा सा विघात आना शुरू हो जाता है, क्योंकि अब हमने थोड़ी ज़्यादा मद्य पी ली है। उसके बाद जो है थर्ड अवस्था आती है। इसमें क्या होता है कि ओज का विघात हो जाता है। ये कौन सी अवस्था है? उत्तम अवस्था है। अगर ये क्वेश्चन टू मार्क्स में आता है तो अभी तक मैंने जितना बताया सिर्फ उतना ही लिखना है, लेकिन हमको प्रिपेयर कितने मार्क्स करना है? पाँच मार्क्स का। तो चलिए आगे देखते हैं हम इसमें क्या लिखेंगे। फिर हम इसमें लिखेंगे इन तीनों अवस्थाओं के लक्षण। तो जो प्रथम अवस्था है उसमें अभी हमने थोड़ी सी मद्य पी है, इसलिए आपको ये ध्यान रखना है कि अभी इसमें कोई भी गड़बड़ नहीं हुई है, अभी इसमें सब कुछ अच्छा है। तो इसमें क्या होगा, उसने पी, थोड़ी सी पी, तो उसको क्या हर्ष होगा, उसको अच्छा लगेगा वॉमिट ड्रिंक की। <laughs> ऐसा याद करने के लिए अपन सोच सकते हैं। उसके बाद क्या है इसमें, प्रीतिकर, ठीक है। प्रीतिकर का भी मतलब यही होता है कि उसे अच्छा लगता है, प्रीति। उसके बाद थर्ड पॉइंट है इसमें पान अन्न गुण दर्शका, मतलब कि जिस तरीके के अन्न और पान वो खा रहा है उनके गुण उसके शरीर में प्रत्यक्ष दिखाई दे रहे हैं। मतलब कि जो खाना पीना वो खा रहा है, देसी भाषा में इसका मतलब ये है कि उसका जो खाना पीना खा रहा है वो उस शरीर में उसके लग रहा है, समझ गए आप। उसके बाद फोर्थ पॉइंट है इसमें वाद्य गीत प्रहासाना, मतलब कि गाने वाने बजाता है, डांस करता है, अपनी स्टोरी सुनाता है, फ्रेंड्स के साथ बैठा है, ऑब्वियसली बातें करेगा, अपनी स्टोरी सुनाएगा, कथा सुनाएगा। और फिर है बुद्धि स्मृति नष्ट नहीं हुई है। सबसे पहली बात याद रखना, अभी इसमें कोई भी गड़बड़ नहीं हुई है, तो ना इसमें बुद्धि नष्ट हुई है, ना इसमें स्मृति नष्ट हुई है, एवरीथिंग is okay. फिर इसमें है इंद्रियां जो है उसकी अच्छे से वर्क कर रही हैं, उसका दिमाग जो अच्छे से वर्क कर रहा है, उसको सब पता है कि मैं क्या कर रहा हूँ, मतलब सब सही है अभी, ठीक है। उसके बाद सुख निद्रा प्रबोधश्च, मतलब ये मान लीजिए कि अभी तक उसकी जो डेली रूटीन है वो बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं हुई है, ठीक है। इसका मतलब वो जिस टाइम पे सोता था उसी टाइम पे सो पाएगा, जिस टाइम पे उठता था उसी टाइम पे उठ पाएगा, ठीक है। फिर टोटल मिला के जो प्रथम अवस्था है वो सुखप्रद ही होती है, उसमें कोई दिक्कत नहीं हुई हमें। उसके बाद आती है मध्यम अवस्था। मध्यम अवस्था में क्या है, अब थोड़ी दिक्कत आना शुरू हो गई है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि मुहुः स्मृति मुहुर्मुहुः, कभी तो उसे उसकी स्मृति ठीक रहती है, कभी वो उसको समझ ही नहीं आता, ठीक है, वो मोह में चला गया। उसके बाद वाणी जो जब वो बोल रहा है तो कभी-कभी तो अच्छे से निकल रही है आवाज़ और कभी-कभी वो बोलते बोलते रुक जाता है। मतलब टोटल मिला के ये है, आप इस जो मध्यम मद लक्षण है उसमें आप ये देखेंगे कि कभी तो वो ढंग से रिएक्ट करेगा, कभी अच्छे से रिएक्ट नहीं करेगा, मतलब उसे खुद ही नहीं समझ में आ रहा है कि वो क्या कर रहा है। तो युक्त अयुक्त प्रलापश्च, कभी अच्छे से बोलेगा, कभी कुछ भी बोलने लग जाएगा, प्रलाप मतलब कोई, कोई भी बातें कर रहा है वो इधर उधर अंट बातें कर रहा है। फिर उसको चक्कर आने लगते हैं। आप इमेजिन करिए कि अगर कोई ड्रिंक कर लेता है तो आप उसकी एक्टिंग कैसे करेंगे, वो कैसे करता है, तो आप एकदम लिख पाएंगे अच्छे से कि नहीं वो इधर उधर लड़खड़ाता रहता है, मतलब उसे चक्कर आ रहे हैं। कभी वो बैठ जाएगा शांति से, कभी दौड़ने भागने लग जाएगा, कभी तो खाना पीना अच्छे से खा लेगा, कभी नहीं खाएगा, कभी बात करेगा, कभी नहीं करेगा, मतलब पूरा मूडी हो चुका है वो, उसको खुद ही नहीं समझ में आ रहा है कि वो क्या कर रहा है, ठीक है। तो ये पॉइंट थे मध्यम मद लक्षण के। तृतीय अवस्था का जो व्यक्ति है मद्य पिया हुआ, उसकी जो उपमा है कटी हुई लकड़ी से दी गई है, मतलब वो मूर्छित होकर के गिर पड़ता है। दूसरा पॉइंट, मन मोह आवृत मना, इसका मतलब है कि उसका जो मन है मद और मोह से आवृत हो चुका है। तीसरा पॉइंट है वो मृत के समान हो गया है, ठीक है। चौथा, वो अपने हितजनों को ही नहीं पहचान रहा है, मतलब कोई व्यक्ति है जो उसका अपना है वो उसे ही नहीं पहचान रहा है कि हाँ ये मेरा हित चाहने वाला है, वो मुझे कुछ समझा रहा है, वो कुछ नहीं समझने के लिए रेडी होगा और ना ही उसे समझ, उसकी बुद्धि जो है वो नष्ट हो चुकी है, क्योंकि हमने देखा था पहले इसमें ओज का विघात हो चुका है, ठीक है। फिर जो अब आदमी ड्रिंक कर रहा है वो क्यों कर रहा है, उसको लगता है, ऐसा उसको फील होता है कि मुझे इससे सुख प्राप्ति होगी, लेकिन जिस चीज़ के लिए, जिस सुख प्राप्ति के लिए वो ये मद्य पी रहा है, ये अगर ये इस अवस्था, इसकी थर्ड स्टेज तक इतना मद्य वो पी लेता है तो उसे वो सुख भी प्राप्त नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद सही क्या है, गलत क्या है, सुख क्या है, दुख क्या है, उसे कुछ भी समझ में नहीं आता है, मतलब वो पूरी तरीके से बर्बाद हो चुका है, ठीक है। मतलब इस स्टेज तक किसी को दारू नहीं पीनी है। <laughs> मद्य क्या है, वही तो है। I hope आपको ये समझ में आया होगा और ऐसे मैं वीडियोस बनाती रहूँगी। हमारे चैनल को फॉलो करें और शेयर भी करें हमारी वीडियो को। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।